उन पांच जिलों में हमारा जिला नहीं था करनाल, सिर्फ उन जिलों पे ज्यादा रिस्ट्रिक्शन्स लगी थी कल पांच जनवरी को जो ओडर आया है उसमें उस ग्रूप A जिलों में हमारे जिले को भी शामिल कर लिया गया है क्योंकि यहां भी नंबर ओफ कैसे जो है अलार्मिंग रेट से बढ़े है अब काफी सारे जिले जैसे करनाल, पानीपत, कुरू छेत्र, यम्ना नगर, रोटक और जर्जर इन जिलों को ग्रूप A जिलों में एड़ कर दिया गया है और उसकी नई गाइडलाइन निकाली गई है एक तरीके से कहा जाए तो पार्शल लोकडाउन लगाया गया है अब इस लोकडाउन में क्या-क्या प्रावधान रहेंगे कई सारी चीज़ों को लेकर के कुछ कन्फूजन्स थे तो वो हमने सरकार से भी बात की है अभी हाल ही में और मैंने पूछा है और उनसे कई काफी सारी चीज़ों की क्लैरिटी आ गई है एक जो इसमें सबसे प्रामिनेंट चीज मैं के करके बताते जाता हूँ चार-पांच मुक्च मुक्च चीज़ें हैं एक तो यह कि सिनेमा होल जो है वो पूर्ण तया बंद रहेंगे मल्टिप्लेक्स होल सिनेमा होल जिले में तो वो बंद रहेगा दूसरा जितने भी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हैं स्टेडियम्स हैं स्विमिंग पूल्स हैं ये भी बंद रहेंगे क्योंकि यहां भी लार्जर गैदरिंग की आशनका है इसके अलावा गवर्मेंट ओफसेज में जो जो दफ्तर में लोग आएंगे चाहे वो करमचारी ह औरृषel में जो दिए हैंगे सात ही पॉसरा जाएगा १ूर चीरट कर southwest और समस्ट को जाएगा बाश चैजेशन को सबसे क्रेक्ज्चर के बंद व debating इससे बंसेज में ति हुआ हमारे ने major markets for example अगर मैं शहर की बात करूँ तो जैसे करन्ट गेट मार्केट हो गया कुझपुरा मार्केट हो गया सेक्टरों के मार्केट हो गया जो जो हमारे मार्केट एरिया हैं वो छे बजे बंद कर दिये जाएं उनकी शोप छे बंद कर दी हैं यह तीन चार अफवाद हैं एक्सेप्शन्स हैं जो छे बजे के बाद भी खुली रह सकते हैं पूरी 24 आर्स आप ने देखिए उनकी खुलती हैं उसमें कोई परेशानी नहीं है लेकिन इसेंशल चीजों को छोड़ करके बाकी सारा मार्केट ये एक्स्पक्टेड है कि 6 बजए बंद कर दिया जाएगा जो होटेल स्रस्टेंट जो मार्केट इरियास में हैं वह बंद रहेंगे लेगिन जो स्टेंड आलोन हैं होटेलломस धाबे हैं रेस्टरेंट्स हैं वो ग्यारा बजे तक चल सकते हैं 50 परसेंट चम्ता के साथ एक अगेन इसमें जो एक बड़ा कन्फूजन जो बीच में आया था जो हमने सरकार से क्लैरिफिकेशन ली है कि जो मार्केट एरियाज में होटल्स हैं वो बंद कर दिये जए क्योंकि जब पूरी मार्केट बंद होगी तो ब हें व भी बंद जो हाए ताके हैं लोगों की आवज आवजाई ना हो लेकिन जो स्तेंड-ड़ोन खोटation狀 से बार से धाबे ये वह जो है 50% के पैस्थिक के साथ चलेंगे इसके अलावा जो पहले वाले प्रावदान है वो नीमान सार लागी रहेंगे लागू रहेंगे जो मैरिज़ेज हैं फर एक्जामपल अगेन शादियों का धार्मिक जो जुलूस निकाले जाते हैं उन सब की छमता है मैरिज़ेज में सो आदमी से ज्यादा लोग ना जाएं रिलिजियोस उसमें 50 लोगों से आदमी ज्यादा शरीक ना हो लेकिन वो ग्यारा बज़े तक ही चल सकते हैं उसके बाद वो चलने की उनको अनुमती नहीं होगी जिम्स की जो है वो सिर्फ वैक्सिनेशन सो वैक्सिनेटड जो लोग है वो जिम में जा सकत जो बेरी वाली शॉपस अई हैं उनके साथ साथी मिलक शॉपस गैजिड प्रोडक्ट्स हैं मिलक रिल्टर्ट्स और टूपस को बादने नोगुंकि अनकी जो जो कई सारे इतम्स पैरिश्बल होते हैं खराब हो जाने वाले होते तो वह जैसे दूद की दूद की दुकाने मंदिर गुर्दवारे चे बज़े बंद हो जाएं और उसमें भी कैपस्टी जो है पचास लोगों से जादा की ना हो और वो भी पर्मीशन के साथ इंडूइजियल मार्केट्स को आइडेंटिफाई करना मुश्किल है लेकिन एक इसमें सिंपल सा वाइफरकेशन है स्टेंड इसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मार्केट अरिया जो है वो छे बजे तक बंद हो जाएं जो आपने नुकड की बात की उसमें जादा तर दुकाने किराने की होती है वह जो है छे बजे के बाद भी उनको खिल लेगी जो मुख्य मंडी है जो अनाज मंडी के पास में कर रहे हैं कि किस तरीके से शहर के सेक्टर्स में उनको बांट करके वाडवाइज बांट करके घर घर तक पहुंचाई जाए और एक चीज में क्लैरिफाई करूं कि होम डिलीवरी पर कोई प्रति बंद नहीं है अगर होम डिलीवरी ग्यारा बज़े तक की जाए तो सरकारी बसें चलेंगी लेकिन हम जरूरत होगी उसी समय चलाएंगे सरकारी बसों में सर्फ वैक्शनेशन दिखाकर के लोग बैठ सकते हैं सलून का जो कि गैर जरूरी कारियों में है तो छे बचे तक खुलेंगे और कोई भी एक्टिविटी जो जरूरी नहीं है वो स्कूलों में होते हैं तो उनको स्कूल बनाने की इजाज़त दे दी गई हैं फैक्ट हम बुला भी रहे हैं हमने बनाया हुआ है ब्लोक वाइज बच्चों को बिला रहे हैं और वैक्सिनेट कर रहे हैं पुलिस में भी जहां तक मुझे अंदाजा है लेस देन टैन करती नहीं है क्योंकि ओनलाइन क्लासेज अभी वी अलाउड है उसमें अगर संख्या तीचर्स की सोसे बढ़ती है तो वह अपना डिस्टेंसिंग उसे साब से करें मुझे डाउट की एक आद स्कूल में कोई सजी स्थती बनती होगी नहीं तो आम तोर पर स्टाफ सोसे होना नहीं चाहिए अगर किसी का है भी तो हमसे पर्मीशन ले ले और डिस्टेंसिंग के साथ चालू रखते हैं